redmi की नोट सीरीज़ जो कि मिड रेंज सेगमेंट में अपनी पहचान बना चुकी है, हमेशा नए चिपसेट और फीचर्स लेकर बाजार में आती है। इस बार फिर से redmi note 7 Pro बाजार में चर्चा का विषय है। ज़्यादातर लोग इसके 48 मेगापिक्सल कैमरे के बारे में बात कर रहे हैं। कंपनी अपने इस redmi note 7 Pro के बारे में बड़े-बड़े दावे करती है, गेमिंग, कैमरा, परफॉर्मेंस और भी बहुत कुछ। हमने बड़ी सावधानी से इसका परीक्षण किया और जो सामने आया वो अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक एक करके, इसलिए थोड़ा ध्यान से वीडियो को देखिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और घंटे का बटन दबा दें। नमस्कार, मैं कृष्णा शर्मा आपका स्वागत करता हूं डिजिट हिंदी के इस वीडियो में। redmi note 7 Pro को अच्छे से प्रयोग करने के बाद करीब एक महीना उसे कई परीक्षणों से गुजारने के बाद जो तथ्य सामने आए वो सब मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो ये रहा redmi note 7 Pro के बारे में सब कुछ। नंबर एक, डिज़ाइन के मामले में redmi note 7 Pro अपने पूर्वजों से एक कदम आगे है, यानी उनसे जो redmi note 7 Pro से पहले आए। इसमें दोनों ही तरफ गोरिल्ला ग्लास 5 यानी गोरिल्ला ग्लास 5 उपयोग किया गया है और गोरिल्ला ग्लास 5 होने के बावजूद जेब में रखी चाबियों से इसके ऊपर दोनों ही साइड कुछ स्क्रैच पड़ गए, इसलिए इसे हम कम से कम स्क्रैच रेजिस्टेंट तो नहीं कह सकते। नंबर दो, डिस्प्ले 6.3 इंचेस, 6.3 इंच फुल एच डी प्लस और डॉट नॉच डिस्प्ले है। एस्पेक्ट रेशियो है 19.5 बाय 9, रेजोल्यूशन है इसका टू थ्री फोर जीरो, तेईस सौ चालीस बाय दस सौ अस्सी। और नंबर तीन, redmi note 7 Pro के डिस्प्ले का बेजल नोट 6 Pro के बेजल से काफ़ी छोटा है, लेकिन बेजल लेस नहीं है ये। इस डिस्प्ले की वजह से इसमें गेम खेलने और वीडियो देखने का अनुभव अच्छा रहा। इसमें यू आकार का नॉच है जो कि आजकल अधिक पसंद किया जा रहा है। नॉच का एक तरीके से देखा जाए तो फैशन है। नंबर चार, कंपनी ने redmi note 7 Pro में उच्च गुणवत्ता वाले LCD पैनल का दावा किया है, लेकिन हमारी लैब टेस्ट में इसमें 537 लक्स यानी 537 लक्स की पीक ब्राइटनेस दर्ज हुई, जबकि मिनिमम ब्राइटनेस 5 लक्स तक के नीचे चली गई। इसलिए यदि आप वीडियोस देखने के लिए एक अच्छे डिस्प्ले की तलाश में हैं तो सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी का एमोलेड डिस्प्ले एक बेहतर विकल्प हो सकता है। नंबर पाँच, note 7 pro Widevine L one certification के साथ आता है, जिसमें कि आप नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो और ऐसे दूसरे प्लेटफॉर्म्स के वीडियोस एच डी में देख सकते हैं। नंबर छः, redmi note 7 Pro से पहले जो redmi note 6 Pro आया था उसमें स्नैपड्रैगन 636 था, लेकिन इसमें स्नैपड्रैगन 675 है और इसके ज़रिए कंपनी ने गेमर्स को टारगेट किया है। इसमें भी सेम स्नैपड्रैगन 855 जितनी ए आर एम है और अपग्रेडेड जी पी यू का प्रयोग किया गया है। ये चिपसेट स्पेशली उन गेम्स के लिए है, उनके लिए ऑप्टिमाइज़ किया गया है जो यूनिटी, अनरियल और दूसरे पॉपुलर गेम इंजन पर चलती हैं।
नंबर सात, स्टोरेज की बात करें तो इसमें चार जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी स्टोरेज और छः जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज दी जा रही है। दो वेरिएंट हैं इसके, और इसके स्टोरेज को बढ़ाने के लिए आप इसमें दो सौ छप्पन जी बी तक का एस डी कार्ड लगा सकते हैं। नंबर आठ, बेंचमार्क परीक्षणों में redmi note 7 Pro ने अपने साथ के सभी स्मार्टफोन्स को पछाड़ दिया। एंटुतु, गीकबेंच और थ्री डी मार्क पर redmi note 7 Pro ने हर मामले में Asus Zenfone Max Pro M two, Honor ten Lite और Samsung Galaxy A thirty से ज़्यादा स्कोर किया है। नंबर नौ, मल्टीटास्किंग के दौरान नए ऐप भी बड़े आराम से खुल गए, लॉन्च हो गए और उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, कोई झटका नहीं, कुछ नहीं। नंबर दस, PUBG. Redmi Note 7 Pro पर PUBG मोबाइल हाई ग्राफिक्स पर चलता है, तो ये स्मार्टफोन पबजी को बाय डिफ़ॉल्ट ही सपोर्ट करता है और आजकल की दूसरी मिड रेंज डिवाइसेस से ये इस मामले में बेटर हो जाता है। नंबर ग्यारह, फ़ोन एंड्रॉयड नाइन पाई पर आधारित है, एम आई यू आई टेन पर चलता है और वो लोग इस यू आई से परिचित होंगे जिन्होंने पहले redmi डिवाइस का उपयोग किया है। नंबर बारह, काफ़ी लोगों ने इस यू आई की शिकायत की थी कि इस पर विज्ञापन आते हैं, तो हमने अपने तीन चार हफ्तों के उपयोग में इस पर कोई, इस यू आई पर कोई भी विज्ञापन तो नहीं देखा है। नंबर तेरह, कैमरा। इसमें रियर साइड में 48 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल का dual cam setup LED flash के साथ है। नंबर चौदह, इसमें आप तीस फ्रेम पर सेकंड की स्पीड से 4K वीडियो शूट कर सकते हैं, 4K वीडियो, ओके। साथ ही दस सौ अस्सी पिक्सल पर स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसकी स्पीड 120 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड से, ओके, 120 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड से आप इसके ऊपर स्लो मोशन रिकॉर्ड कर सकते हैं। नंबर पंद्रह, फ्रंट साइड में तेरह मेगापिक्सल कैमरा है जिसमें आपको A I portrait mode, bokeh mode और A I beauty beautify, face recognition, selfie timer, H D R और A I studio lighting feature भी मिलता है। नंबर सोलह, दरअसल स्नैपड्रैगन 675 को redmi note 7 Pro में गेमिंग के लिए नहीं बल्कि 48 मेगापिक्सल कैमरा को सपोर्ट करने की वजह से चुना गया था। तो इसमें 48 मेगापिक्सल कैमरा के साथ साथ 5 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर भी दिया गया है। ये वही Sony I M X five eight six forty eight megapixel camera है जो कि ऑनर व्यू ट्वेंटी और आजकल की कुछ अन्य डिवाइसेस में भी मौजूद है। नंबर सत्रह, ग्रेडियंट कलर्स। redmi ने पहली बार ग्रेडियंट कलर्स का प्रयोग किया है। कंपनी के अनुसार ये ग्रेडियंट कलर्स युवाओं को अधिक आकर्षित करते हैं। redmi note 7 Pro तीन रंगों में उपलब्ध है, नेबुला रेड, नेपच्यून ब्लू और स्टैंडर्ड ब्लैक फिनिश। नंबर अठारह, इसमें USB C पोर्ट दिया गया है, इसके साथ ही इसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी है। नंबर उन्नीस, सिक्योरिटी की बात करें तो इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर रियर साइड में है। नंबर बीस, जब आप इसके डिफ़ॉल्ट मोड में इसके 48 मेगापिक्सल सेंसर के साथ शूट करते हैं तो रिजल्ट ज़बरदस्त आता है। दिन की रोशनी में फ़ोटो एकदम साफ नज़र आती है। डिजिट में जो स्मार्टफोन रिव्यू स्पेशलिस्ट हैं शुभ्रो, उनका कहना है कि उन्होंने किसी भी अन्य मिड रेंज फ़ोन में ऐसे परिणाम नहीं देखे हैं।
नंबर 21, ध्यान से सुनना, कैमरा 48 मेगापिक्सल है, लेकिन इसके 48 मेगापिक्सल मोड को प्रयोग करने की कोई तुक बनती नहीं है, क्योंकि 48 मेगापिक्सल मोड पर जो फ़ोटो क्लिक करने के बाद अब आप जूम करके देखते हैं तो आपको पता लगता है कि इसमें डिटेल उतनी नहीं है जितनी 12 मेगापिक्सल मोड में थी। और वैसे भी इसकी 48 मेगापिक्सल वाली फ़ोटो का साइज़ ज़्यादा बड़ा होगा, जो ज़्यादा जगह घेरेगी, जाहिर है। नंबर 22, नाइट मोड। इसके कैमरा का नाइट मोड पहले से बेहतर है, जो ख़राब रोशनी में भी अच्छी फ़ोटो शूट करता है। नाइट मोड में note 7 pro back to back 7 तस्वीरें लेता है और फिर उनको एक साथ जोड़ देता है और ज़्यादा ब्राइट और साफ स्थिर फ़ोटो आपको प्रदान करता है। सेम फीचर अन्य कई स्मार्टफोन्स में भी है, लेकिन redmi note 7 Pro में ये फीचर ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करता हुआ नजर आया। नंबर 23, फ्रंट और रियर साइड के कैमरे पोर्ट्रेट शॉट्स लेने में काफ़ी अच्छे हैं। Xiaomi ने इसमें एडिशनल लाइट फिल्टर्स को भी ऐड किया है, जिसमें बोके मोड के साथ साथ बैकग्राउंड पर कई नए इफेक्ट ऐड किए जा सकते हैं, जो कि आपको डीएसएलआर के अनुभव के काफ़ी पास पहुंचा देते हैं। डीएसएलआर तो नहीं बन जाएगा बिल्कुल, जाहिर है। नंबर 24, बैटरी। Redmi Note 6 Pro की ही तरह ये Note 7 Pro में भी 4000 एम एच की बैटरी है और कितना चलती है उसके बारे में बता दूं कि गीक बेंच बैटरी टेस्ट में बैटरी लगभग 10 घंटे चली है और पबजी खेलते समय ये 15 मिनट बाद बैटरी 67% से 63% तक रह गई, यानी कि 67% से 63% तक ये पहुंच गई। तो ये वैसे इतना बुरा भी नहीं है। नंबर 25, कीमत है इसकी तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। कुल मिलाकर पंद्रह हज़ार रुपये तक की कीमत में जो स्मार्टफोन आते हैं उनमें बेस्ट कैमरा फ़ोन यही है। तो फाइनली इसका प्लस पॉइंट है इसका 48 मेगापिक्सल सेंसर, और हैरानी की बात यह है कि आप इससे 12 मेगापिक्सल मोड पर अगर यूज़ करते हैं तो आपको ज़बरदस्त क्वालिटी की फ़ोटोज़ मिलेंगी। अब आपको डिसाइड करना है कि आप इसे ख़रीदना चाहते हैं या नहीं। अगर आप इसे ख़रीदते हैं तो नीचे कमेंट में बताएं कि आप इसे इसकी किस क्वालिटी की वजह से ख़रीदेंगे। आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। इस तरीके के वीडियोज़ लेकर हम आते ही रहते हैं। Thank you and bye.